Hello Everyone, Welcome to Wi-Fi Study which is part of an Academy Group दोस्तों आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK Night Quiz में कुछ और Important Question-Answer जो की सभी एक्जाम के लिए Important रहेंगे तो प्लीज वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा वीडियो पसंद आने पर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ में जरूर सेयर करिएगा टेलिग्राम स्वरम मलिक ओफिशल के नाम से है इसको जोइन कर लिजे यहाँ पर आपको बहुत सारी चीजों के अपडेट मिलते रहते हैं साथ ही साथ दोस्तों इस पेसर क्लासिस के जो टाइमिंग है दिन में धाय बजे रात में ग्यारा बजे यह आप दोनों टाइमिंग को भी नोट कर सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन के सारे बेनिफिट जैसे के लाइव किलासिस स्ट्रक्चर्ड कोर्स वीकली टेस्ट अनिमिटेट एक्स यह सारे बेनिफिट आपको तब मिलते हैं जब भी आप किसी भी category में plus subscription जोइन करेंगे, code यूज करेंगे study 10 इससे आपको maximum discount मिल जाएगा, Unacademy पर दोस्तो 30% का off चल रहा है, SSC category के सब भी subscription पर तो ये भी आप लोग जोइन कर सकते हैं, code study 10 ही रहेगा, दोस्तो Unacademy लाइट festival में आपको 50% का off मिल रहा है, इस टाइम पर 119 में ध्यान दखे गए, वेलेड रेकर 27 अगस्त को, इसमें क्या-क्या मिलने वाला है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, अभी notes भी आपको मिलने वाले दोस्तो, SSC exam में अगर आप subscription जोइन करते हैं, यानि कि आपको hard copy मिलेगी, notes तो पहले भी मिलते थे, बट अभी आपको hard copy मिलेगी, तो ये एक best है, अगर आप जोइन करते हैं इस time पर, All India Ranker batch start हो चुका है, साथ साथ Target December batch for SSC exam start हो चुका है, Complete batch on general studies start हो चुका है, सारे आप जोइन कर सकते हैं, code आपका study 10 रहेगा, iconic और plus दोनों के लिए, iconic के feature है, प्राइटिन डाउट, प्राइटिन लाइव classes, बाकि आप detail में देख सकते हैं, test series दोस्तों फिरियो पोस्ट है सभी, यह आप जोइन कर सकते हैं, raise the handker करके आप live class के दुराण question पूछ सकते हैं, after live class भी सारे डाउट किलर कर सकते हैं, तो चले शुरू करते हैं, आज की वीडियो को प्लीज प्राइट सक देखेगा, दोस्तों आज की वीडियो का पहला question है, crystal में तमाकू में मोजग पैदा करने वाले वाइरस को किसने पर्थक किया, अगर आपको question का answer पता होगा, तो please comment box में जरू बताएगा, इस question का right answer होने वाला है, Dr. Stanley याने की A is the right answer, ओल राइट, चले, दूसरा question है, 25 degree Celsius पर पानी का pH मान साथ है, जब इसे 100 degree Celsius पर गरम किया जाता है, तो pH मान क्या होगा दोस्तों, पानी का pH मान आपको बताना है, घटेगा, बढ़ेगा, क्या होगा, या remain रहेगा, ओ, ये हटा देते हैं, अब बताएगे, इन तीनों में से बताना है, दोस्तों, क्या होगा, दोस्तों, decrease होगा, गटता है pH मान पानी का, तो right answer is B, ये आप लोगों को याद अखना है, चले, next question है, question है, परी संचरन पतंदर के बारे में, सबसे पहले, व्याख्या करने वाले, विज्यानिक कौन है, तो guys, इस question का right answer होगा, बिल्कुल, William Harvey's question का right answer होने वाला है, यानिकि B is the right answer, दोस्तों, question है, H2O अनों में hydrogen बंदों की अधिक्तम संख्या कितनी है, बिल्कुल इस question का right answer क्या होज़ेगा, तो 4 is the right answer, तो ये आप लोग को याद अखना है, guys, next question है, rocket का विसकार किस ने किया था, तो देखे, who invented rocket, तो rocket का विसकार किया था, बिल्कुल सही है, इस question का right answer होज़ेगा, Robert Goddard, यानिकि option होज़ेगा, see right answer, ठीक है, next question है, पानी में हवा का बुलुला एक खालिस्थान की तरह कारिये करता है, एक्ट लाई का, बिल्कुल सही है, अवदर लेंस, ठीक है, concave लेंस की तरह कारिया करता है, यह आप लोगों को याद लख रहे हैं, question आता है, पहला, कॉफ, कलोन, किसके द्वारा निर्मित किया गया था, तो यह, निर्मित किया गया था, दोस्तो, बिल्कुल एन, विल्मित यानि की ओप्शन हो जाएगा, बी रहेट आंसर भई, यह आप लोगों को याद रखना है, question है, गुर्त आकर्षन के संदर में, जी को क्या कहा जाता है, तो दोस्तो, जी को कहा जाता है, gravitational constant, यानि की option ये रहेट आंसर हो जाएगा, ये आप लोग को याद रखना है, question है, यकरत पुराने खालिस्थान को नस्ट कर देती है, तो यकरत पुराने खालिस्थान को नस्ट कर देती है, इस question का रहेट आंसर होगा, erinthrocyte, यानि कि आपका C right आंसर हो जाएगा यह आप लोग को यह दखना है कोशन है जब मेगनीशम जलाया जाता है तो क्या बनता है आंसर बतेगा जब मेगनीशम जलाया जाता है तो क्या बनता है तो यह बनता है दोस्तो राक यानि कि S इस कोशन का राइट आंसर हो जाएगा कोश्चन है लोहे का सुधतम रूप क्या है देखें लोहे में दोस्तो 0.12 से 0.25% कारबन होती है और यह लोहे का सुध रूप है यानि कि रफ आइरन पिटवाल होगा इस कोश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अगला कोश्चन आता है कि भारत्य मूल के एक वेज्ञानिक का नाम बते है जो मानव इंसुलीन जीन के सनलेशन से संबंदित थे तो गाईज इस कोश्चन का राइट आंसर होजेगा सरन नारेंग यानि की ओप्षन भी इस दा राइट आंसर कोश्चन आता है सुध पानी में हैड्रोजन और सांदर्ता कितनी होती है तो यह होती है दोस्तों 10 की पावर माइनस 7 यानि की ओप्षन आपका एर राइट आंसर होगा दूद का पी एच मान क्या होता है दोस्तों तो पी एच वेल्योप मिल्क इस तो दूद का पी एच मान जो है 6.6 होता है दोस्तों और कहीं जंगें आपको 6.7 भी मिल जाएगा क्योंकि ताजा जो गाएं का दूद होता है दोस्तों उसका 6.7 से लेके 6.5 के बीच पी एच मान होता है यानि कि इन दोनों के बीच का आपका 6.6 यहां पे आंसर हो जाएगा ठीक है कहीं बार 6.5 भी मिल जाएगा तो इसमें जादे confused नहीं होना है ठीक है इससे अलग अगर कुछ मिलता है तो वो आंसर नहीं होगा यह चीज ध्यान रखेगा खादे सामागरी के संदक्षन में निमिन में से कौन से परदाद का उप्योग किया जाता है इस question का right answer हो जेगा sodium benzoite यानि की C is the right answer अगला question है positron पर charge के बराबर है तो proton इस question का right answer होगा यह आप लोग को या दखने next question है cresco graph का अविस्कार किसके द्वारा किया गया था cresco graph का अविस्कार किसके द्वारा किया गया था तो इस question का right answer होगा JC boss ठीक है यानि की C is the right answer यह आप लोग को या दखने next है nitrogen की आधार पर DNA RNA के किस परकार के भिन होते हैं DNA differ RNA is having nitrogen basis तो thymine इस question का दोस्तो रहे आंसर होगा या आप लोग को या देखना है सुस्क cell में पाई जाने वाली उड़चा तो रसाय नहीं कहाने की chemical is the right answer next है sun glasses कितनी power के होते है तो zero director is question का right answer हो जाएगा ठीक है अब प्लीज देखिया आप लोग ना like कर दिया अगरे और मेरी class होती है अनकेडमी पर दिन में ढ़ाई बजे 2.30 पे और रात में 11 बजे दोनों ही classes important है दोस्तों दोनों को join करना शुरू करिए ठीक है चले और देखे गाईज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो की अनकेडमी पर आपको मिल जाता है जहां पे आप report कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो की studies related नहीं था तो आप उसको report करके अपना prize win कर सकते हैं ठीक है नीचे ही description box में आपको एक form मिल जाएगा जिसमें आप ये चीजे भेज के और जो सबसे पहले बेज़ेगा उसको prize मिलेगा ठीक है वाकि thank you so much guys चैनल को subscribe कर लिजेगा PDF भी आप download कर सकते हैं बेल आइकन को on रखिए और वीडियो को like और share करना भूलिएगा मत ठीक है और देखिए unacademy पर मेरी 2 special classes हो रही है इसके बारे में मैं बता देता हूँ एक तो दिन में होती है दूस्तों 5 बजे ठीक है और एक होती है रात को 11 बजे दोनों ही important है और दोनों classes को आप कैसे देख पाऊगे नीचे description box में मेरी profile का link आपको मिल जाएगा unacademy profile का link उस पे click करना है follow कर लेना है और follow करते ही आपके पास notifications आने start हो जाए हो जाएंगे ठीक है तो चले मिलते है next class में thank you so much